नमस्ते, मैं हूँ सीमा और आज मैं बात करने वाली हूँ forgiveness के ऊपर। आज हम लोग का एक पर्व होता है, क्षमावाणी का पर्व, यानी फॉरगिव करने का पर्व। जितनी भी हमने पिछले साल में जाने अनजाने में किसी को ठेस पहुंचाई हो, किसी को दुख पहुंचाया हो, किसी को कुछ कह दिया हो, तो उसकी हम सब क्षमा याचना करते हैं, माफ़ी मांगते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है पहले खुद को माफ़ करना। खुद को माफ़ करना बड़ा मुश्किल काम लगता है जब आप अपने आप को बहुत गिल्टी महसूस करते हैं कि कोई गलती आपने कर दी है, कुछ ऐसा काम कर दिया है जिससे किसी का नुकसान हो गया है, आपने जाने अनजाने में कर दिया है, आपको मालूम नहीं था आप क्या करने जा रहे हो, इसका क्या नुकसान होगा। लेकिन जब आपको रियलाइज़ होता है, बहुत अंदर से गिल्ट में जाते हैं और अपने आप को माफ़ नहीं कर पाते हैं। और हमारे शरीर में जितनी भी बीमारियां हैं, 90% बीमारियां हमारी इन्हीं कारणों से होती है। हम धीरे धीरे अपने अंदर गिल्ट, अपराध बोध में और अपने आप को माफ़ ना करने के कारण, अपने आप को स्वीकार नहीं करने के कारण हम बहुत सारी बीमारियों को घेर लेते हैं। अपने आप को माफ़ करना इतना सरल नहीं है, लेकिन ये एक चॉइस है। जैसे जीवन में हम और चीज़ें चूज़ करते हैं, वैसे अपने आप को माफ़ करना भी एक चॉइस है। और जब हम इसको चूज़ करते हैं तो शायद हम अपने ऊपर कुछ काम कर पाते होंगे। आज हम उन्हीं टिप्स के बारे में बात करेंगे कि हम क्या करें कि हमने अगर कोई गलती कर दी और हमें लगता है वो गलती बहुत बड़ी है और हम उसको लेके परेशान हैं और हमको दिन भर आराम नहीं मिल रहा और हम रात को सो नहीं पा रहे हैं और हम किसी से नज़रें नहीं मिला पा रहे हैं, तो हम क्या करें ऐसे चीज़ के लिए। हमें सबसे पहले अपने इमोशंस को देखना होगा कि जब हम अपने आप को गलत मानते हैं और अपने आप को माफ़ नहीं कर पाते हैं तो वो इमोशंस कौन से हैं, बॉडी के किस हिस्से में वो इमोशंस आ रहे हैं, उनको देखना पड़ेगा, उनको समझना पड़ेगा, उनको अपने अंदर फील करना पड़ेगा। वो बॉडी में तो सेंसेशंस हो ही रहे होते हैं, लेकिन हम उसके लिए सजग नहीं होते, तो हमें उसके साथ सजग होना पड़ेगा, उसको समझना पड़ेगा और उसको कोशिश करनी पड़ेगी उसको बाहर निकालने की। लेकिन बाहर कहाँ निकल पा रहे हैं वो? तो हमारे माइंड में, हमारे हार्ट में हमेशा वो इमोशंस भी हैं और माइंड में वो थॉट चलता जा रहा है। तो हम सबसे पहले अपने माइंड में वो थॉट को लेके आएँ जिसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं या अपने आप को दोषी ठहरा रहे हैं और क्या फ़ील कर रहे हैं अपने दिल में, अपने हार्ट में, उसको देखें और कोशिश करें कि उसको कोई भी गलती इतनी बड़ी नहीं होती कि हम उसको let go कर नहीं पा रहे हों।
और तीसरी बात, अगर हम गलती कर भी गए हैं और हम किसी चीज़ के लिए अपने आप को माफ़ नहीं कर पा रहे हैं तो उस मिस्टेक से हमने कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस किया है, सीखा है और वो हम आगे नहीं करेंगे, तो उसको हमें एक एक्सपीरियंस ले लेना चाहिए। जीवन की एक ऐसी लर्निंग चैप्टर ले लेना चाहिए जिससे कि हम आगे से वो गलती नहीं कर पाएँ और हम ज़्यादा समझदार हो जाएं। अगर इससे भी कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है तो आप बैठ के उसको लिख ही लीजिए। जब लिखते हैं तो आपके थॉट्स क्लियर हो जाते हैं और जब थॉट्स क्लियर हो जाते हैं तो हम उसको समझ पाते हैं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि दूसरे से बात करते हैं तो हम बात नहीं कर पाते क्योंकि हम इतने गिल्टी होते हैं। और हमेशा ऐसा होता है कि जब दूसरा आपको गलती के लिए दोषी ठहरा रहा होता है तो आप उसको तटस्थ होकर लें, उसको ऐसे ना समझें कि वो आपको कुछ गलत करने के लिए कह रहा है और आप उसको स्पॉन्ज की जैसे एब्जॉर्ब कर लें और आप फिर अंदर अपनी गहराई में दर्द में जाते जाएं। आप अगर अपने आप को उस सिचुएशन से बाहर रखें और अपने आप को देखें तो आपको सारी चीज़ समझ आ जाएगी। कई बार हम बहुत सेल्फ क्रिटिक होते हैं, अपने आप की बहुत अपने आप को क्रिटिकल होते हैं, अपने लिए अपनी कमियों को देखते हैं और फिर अपन अपने आप को माफ़ नहीं कर पाते हैं। तो उसकी जगह हम अपनी स्ट्रेंथ्स को देखें, अपनी क्वालिटीज़ को देखें, हमारे अंदर क्या खूबियां हैं उनको देखें, तो ये हमें बहुत छोटी सी गलती लगेगी और हम उसको छोड़ देंगे। और फिर भी अगर आपको लगता है कि आप अपने आप को माफ़ नहीं कर पा रहे हैं तो प्लीज़ फ़ोन उठाइए और उनसे बात करिए। बात करके आपको अच्छा लगेगा। और क्योंकि इतनी बड़ी कोई गलती होती ही नहीं है कि कोई आपको माफ़ नहीं कर पाए, लेकिन हम अपने आप को जो दोषी ठहरा रहे हैं उसका क्या। और तब भी अगर आपको कोई भी आराम नहीं मिले और आपको लगता है कि आपने कुछ नहीं सीखा और दुनिया की सबसे बड़ी गलती कर दी है जो माफ़ी के माफ़ी के काबिल नहीं है, तो आप किसी काउंसलर से मिल लीजिए, बात करिए उससे, किसी मेंटोर से बात करिए या लाइफ कोच से बात करिए, वो आपको ज़रूर हेल्प करेगा। क्योंकि वो इस चीज़ में एक्सपर्टीज़ होती है, वो आपको कैसे सूद करे, कैसे हेल्प करें। आशा करती हूँ दूसरों को माफ़ करने से पहले हमें अपने आप को माफ़ करना सीखना चाहिए और इसके लिए आप प्रोफेशनल हेल्प ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। You were listening to Seema, life coach. Thank you for listening to me. Bye bye.